दोस्तों, लखनऊ की जीत के हीरो Marcus Stoinis को जीत और उनके ऐतिहासिक शतक की बधाई देती दिखी Athiya Setty तो देख हर कोई हैरान रह गया। जी हां दोस्तों, लखनऊ और चेन्नई के बीच खेले गए मुकाबले में चेन्नई ने लखनऊ को 211 रनों का टारगेट दिया था, लेकिन जब लखनऊ के 80 रन पर तीन बल्लेबाज आउट हो गए थे तो यहां से सबने चेन्नई की जीत मान ली थी। लेकिन आज तो Marcus Stoinis चेन्नई की जीत के सामने चट्टान बनकर खड़े थे। आपको बता दें कि जहां एक समय पर लग रहा था कि लखनऊ इस मुकाबले को लगभग 50 रन से हारेगी, लेकिन आज तो Marcus Stoinis कसम खाकर आए थे कि वो लखनऊ को जीत दिलाकर ही दम लेंगे। आपको बता दें कि इस बल्लेबाज ने अंत तक बल्लेबाजी करते हुए 124 रनों की नाबाद पारी खेलकर लखनऊ को एक ऐसा हारा हुआ मुकाबला जिताया जिसके बारे में किसी ने सोचा भी नहीं था। आज तो Marcus Stoinis की बल्लेबाजी देख हर कोई उनका मुरीद हो गया। यहां तक कि केएल राहुल की पत्नी Athiya Setty भी Marcus Stoinis की बल्लेबाजी से काफी ज्यादा प्रभावित थी और मुकाबले के बाद Athiya Setty केएल राहुल के साथ Marcus Stoinis को जीत और उनके ऐतिहासिक शतक की बधाई देने पहुंच गई। लेकिन दोस्तों, क्या इस साल केएल राहुल लखनऊ को चैंपियन बना पाएंगे या नहीं? हमें कमेंट करके जरूर बताएं और खेल जगत से जुड़ी ऐसी ही और भी शानदार खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।